congress नेता rahul gandhi ने शनिवार को दिल्ली में सुखदेव विहार फ्लाईओवर के पास प्रवासी मजदूरों से मुलाकात की। अपने घर जा रहे देवेंद्र ने बताया कि राहुल ने करीब 30 मिनट तक मजदूरों का हाल जाना, मास्क, खाना और पानी दिया। उन्होंने कार्यकर्ताओं से बोलकर गाड़ियां मंगवाई और कहा कि इनसे आप सभी लोगों को घर तक पहुंचाया जाएगा। congress नेता अनिल चौधरी ने बताया कि पुलिस ने एक गाड़ी में सिर्फ 2 लोगों को भेजने की अनुमति दी। वहीं दिल्ली पुलिस ने कहा कि मजदूरों को हिरासत में लेने की अफवाह उड़ाई गई थी। हमने नियमों के मुताबिक ही congress कार्यकर्ताओं की ओर से बुलाई गाड़ियों में मजदूरों को बैठाया, किसी को हिरासत में नहीं लिया गया। दिल्ली में rahul gandhi की मजदूरों से मुलाकात पर केंद्रीय मंत्री ने भी कहा कि क्या उन्हें 50 दिनों के बाद ही प्रवासी मजदूरों की याद आई। केंद्र और राज्यों में हमारी सरकार उनके लिए भोजन, ट्रेन की व्यवस्था कर रही है। वो सिर्फ फोटो खिंचाने के लिए मिले थे, कुछ तो संवेदनशीलता होनी चाहिए। उन्होंने सरकार के 20 लाख करोड़ के राहत पैकेज, कोरोना के दौरान मजदूरों की समस्या और देश के आर्थिक हालात पर बातचीत की। राहुल ने कहा कि देश में आर्थिक तूफान आया नहीं है, आने वाला है, जबरदस्त नुकसान होगा। सरकार हमारी सुने, विपक्ष थोड़ा दबाव डाले और अच्छी तरह से समझाए तो सरकार सुन भी लेगी। lockdown पर केंद्र को समझदारी से कदम उठाने चाहिए। lockdown खोलने की बात हो रही है, बिना सोचे समझे ऐसा किया तो नुकसान होगा। rahul gandhi ने राहत पैकेज में कहा कि मैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से गुजारिश करूंगा कि वो इस पैकेज के बारे में दोबारा सोचें। उन्हें डायरेक्ट बैंक ट्रांसफर पर सोचना चाहिए। मनरेगा के तहत 200 दिन का रोजगार दिया जाए, किसानों को पैसा सीधे ट्रांसफर किया जाए। उन्होंने ये भी कहा कि हमने सुना है कि रेटिंग्स की वजह से सरकार पैसा नहीं दे रही है। कहा जा रहा है कि अगर वित्तीय घाटा बढ़ता है तो विदेशी एजेंसियां भारत की रेटिंग्स कम कर देंगी। rahul gandhi ने यह भी कहा कि किसी पर दोष मढ़ने का ये वक्त नहीं है। आज देश के सामने बड़ी समस्या है जिसका हमें हल निकालना है। मजदूरों की बात बहुत ही चुनौतीपूर्ण है। जो लोग सड़कों पर हैं उनकी मदद करना और उनकी सुरक्षा करना हमारी जिम्मेवारी है। उनके जेब में सीधे पैसे भेजना होगा। इससे ज़्यादा मुश्किल वक्त उनके जीवन में नहीं आएगा। हमने उन्हें इस एहसास कराना होगा कि हम उनके साथ हैं और उनका सम्मान कम नहीं होने देंगे। राहुल ने भी कहा कि जितनी मदद सरकार राज्यों को देगी उतना ही फायदा होगा। केंद्र का काम मैनेजमेंट संभालना है, राज्यों का काम कोविड की लड़ाई लड़ने का है। राज्यों को पूरा समर्थन देना चाहिए। ये शिकायत आ रही है कि जिस तरीके से केंद्र को राज्यों को पैसा देना चाहिए वो नहीं हो रहा। rahul gandhi के आरोपों के बाद अब ऐसा लगता है कि मजदूर भी सरकार से नाराज़ नजर आ रहे हैं। जो प्रवासी मजदूर पैदल चलने पर मजबूर हैं, सरकार ऐसा तो नहीं दिख रहा कि उनके लिए कुछ कर रही है। ANP news room की रिपोर्ट।